गाइस पैट्रोल या डीजल कार से इलेक्ट्रिक कार पे शिफ्टिंग होना मैं डिनाई नहीं कर रहा हूँ इलेक्ट्रिक कार से अली पॉलुशन कंट्रोल करेगी बट इसका मिनिंग यह नहीं है कि इलेक्ट्रिक कार जिरो एमिशन या इको फ्रेंडली है Most of people believe कि इलेक्ट्रिक वेहिकल एक परफेक्ट एग्जामपल है क्लीन और ग्रीन एनरजी का बट एक गलत एफ्रेंड्स Let's check the dark secret of the electric vehicle Friends, EV में लिथियम बैटरी यूज होती है कार चलाने में और इलेक्ट्रिक स्टोर करने के लिए ये बैटरी प्रोड्यूस होती है रेर अर्थ कॉंपोनेंट से जैसे के लिथियम, निकल और ग्रेफाइट लिथियम एक मेंड मेटरियल है बैटरी मैनुफेक्ट्रिंग के लिए और वो माइनिंग करके प्रोड्यूस किया जाता है ऐसा बताया जाता है कि एक टन लिथियम माइनिंग के लिए अराउंड 20 लाक लिटर वाटर यूज होता है माइनिंग से एर पॉल्यूशन भी होता है लिथियम माइनिंग एड़ूर्मेंट के लिए काफी हामफूल देगा गाइस एलेक्टिक वेहिकल बैटरी रिचार्ज के लिए अगर अपन सोलर वीन एनर्जी और इवन नुकिलर एनर्जी यूज नहीं करते हैं तो इंडिरेक्ली एमिशन हायरी होगा फोर एग्जामपल बैटरी चार्ज के लिए जो एलेक्टिसिटी यूज होती है वो अगर फोसिल फ्यूल यानि नौन रिनुवेबल एनर्जी सोर्च से प्रोड्यूस हो रखी है तो इसका मिनिंग यह है कि कार तो पॉल्यूशन नहीं कर रही है बट पॉल्यूशन अल्रडी हो चुका है पावर प्लांट में सो फ्रेंट्स एलेक्टिक वेहिकल ड्राइव करते समय पॉल्यूशन नहीं हो रहा है बट कार मैनुफेक्ट्चरिंग के टाइंग एनर्जी प्रोडक्शन होता है तब और का लाइफ साइकल एंड में पॉल्यूशन होता है तो फ्रेंट्स इस किलियर एलेक्टिक वेहिकल अर अल्सो इंडिरेक्ली मेकिंग पॉल्यूशन थैंक्यू